जी हाँ दोस्तो भारत और नीजुलैंड के बीच तीन टीटवन्टी मैची स्रीज का पहला मैच 27 जनवरी को खेला गया इस मैच में भारत टीम को 21 रन से हार का सामना करना पड़ा इसे सरमनाख हार के बाल हारत टीम में बड़ा बदलाब कर दिया है पहले टीटवन्टी मैच म नीजुलैंड के कप्तान ने टोस हार कर पहले बल्लेवाजी करने का फैंसला किया नीजुलैंड की टीम की सुर्वास तो सही नहीं रही पर डेरन कोनवे और मिचल बिरसवेल ने नीजुलैंड की पारी को समाल कर अपने टीम के स्कोर को 16 रन तक पहुचा दिया 176 रन के लक्स का पिसा करने उतरी भार्णी टीम की सुर्वास सही नहीं रही और 30 रन पर ही अपने टीन विकट कवा दिये सूरा कमार यालावो और हादिक पांडिया ने भार्णी पारी को समाल कर स्कोर को 80 रन के पार पहुचाया सूर्य और हार्दिक के आउट होने के बाद बासिंग्टन सुन्दन ने भार्दिक पारी को ये मैच जितानी कोशिश की पर भार्दिक टीम के बोलर सुन्दर का साथ नहीं दे पाए सुन्दन ने 28 गेंदों में 50 रंगी पारी खेली भार्दिक टीम इस मैच को एक किसंद से हार गई है इसी हार से गुस्से मा कर हार्दिक पांडिय ने टीम में बड़ा बदलाब कर दिया है हार्दिक ने पहले बदलाब करते हुए इसान किसंद की जगए प्रत्वी सोग को टीम में सामिल किया है इसान किसन इस समय खराब फोर्म में चल रहे हैं वही तेज गेंद वाजी की बात करें तो हार्दिक पांडी ने बदलाब ना करते हुए उम्रान मलिक और सिदीप सिंग और सिभमावी पर ही वरोस्त जेताया है उम्मीद है भार्दी टीम दूसरा मुकाबला जीत कर सिरीज 1- के वराबरे करेंगी